दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज हम जो CGPSC MAINS में लोक प्रशासन विषय से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं उसको हम देखने की कोशिश करते हैं, उससे संबंधित जो भी दृष्टिकोण है और भी थोड़ा सा ज़्यादा चीज़ें जानने की कोशिश करते हैं ताकि यहाँ से कोई प्रश्न आपका मेंस में बन जाए तो आप आराम से उसको कर सकें, है ना। तो सबसे जो महत्वपूर्ण है वो ये है कि मेंस में जो आंसर लिखा जा रहा है वो कैसे एक अच्छा आंसर लिखा जाए जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके, है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके तो इसलिए आज का जो टॉपिक है कि एक अच्छा उत्तर, है ना, एक अच्छा उत्तर कैसे लिखें, है ना, अच्छा उत्तर कैसे लिखें। तो सबसे पहले जो सवाल उठता है वो क्या है, वो अच्छा उत्तर है, है ना। तो अच्छा उत्तर का मतलब क्या हुआ? अच्छा उत्तर का मतलब आप खुद से समझें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जब आपके पास ऐसी समझदारी होगी कि अच्छा उत्तर किसको कहते हैं तो नो डाउट आपका जो आंसर होगा वो अच्छा उत्तर की तरफ ही जाएगा, है ना। तो सबसे पहले ये सवाल है कि अच्छा उत्तर कहते किसको हैं भाई? तो आप एम्पैथाइज हुई पर एक प्रशासनिक अधिकारी का एक महत्वपूर्ण गुण है एम्पैथाइज होना। एम्पैथाइज होने का मतलब ये होता है समानुभूति। समानुभूति का मतलब ये होता है कि आप उसकी जगह पे खुद को रख करके देखें, मतलब जो आपके कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर हैं उनकी जगह पे आप खुद को रख करके देखिए और ये सोचिए कि अगर मुझे कॉपी चेक करना हुआ और मेरे पास दो चार कॉपियाँ अगर हैं मेंस की जो मुझे चेक करना है, तो उसमें चार कॉपियों में से मैं सबसे ज़्यादा नंबर में किसको दूंगा, सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किससे होऊंगा, है ना। तो नो डाउट जो मुझे लगता है जिससे मैं इम्प्रेस होऊंगा, शायद आप भी उससे इम्प्रेस हों। आप जान लीजिए पहले, तो हो सकता है कि आपको भी लगे कि हाँ हम लोग दोनों एक जैसा सोच रहे हैं। जैसे आप ये देखिए कि सबसे पहला जो ये है कि जो क्वेश्चन पूछा गया है उस क्वेश्चन का ही एकदम बिल्कुल आंसर लिखना है। मतलब जो क्वेश्चन पूछा गया है उसी को ही पकड़ करके ही हमको उत्तर लिखना है। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन कुछ और पूछ रहा है और आप आंसर कुछ और दे रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरा ये है कि टू द पॉइंट एकदम होना चाहिए। टू द पॉइंट होने का मतलब क्या है, आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। टू द पॉइंट होने का मतलब ये होगा कि चूंकि आपके छत्तीसगढ़ मेंस का जो पैटर्न है वो इस तरीके से है कि थर्टी वर्ड्स है और सिक्सटी वर्ड्स है, हंड्रेड वर्ड्स है, वन ट्वेंटी फाइव वर्ड्स, इतने में ही आपको लिखना है। और काफ़ी ऐसा क्वेश्चन बनाता है जिसमें क्या है कि हर आंसर में आपको गागर में सागर भरने की ज़रूरत पड़ेगी। और ऐसे जो प्रश्नों के उत्तर जो होते हैं वो बिल्कुल टू द पॉइंट ही होने चाहिए, क्योंकि वहाँ कोई किसी भी तरीके कोई और दूसरा स्पेस आपको करने को नहीं मिलता है ना, तो टू द पॉइंट ही होना चाहिए। तीसरा ये है कि उस आंसर में आपको ओरिजिनलिटी दिखनी चाहिए, है ना। ओरिजिनलिटी यानी मौलिकता आपको दिखनी चाहिए। मौलिकता का मतलब ये हुआ कि एक आंसर ऐसा होता है जो क्या है कहीं से याद करके रट करके लिख दिया गया है, तो आप पढ़ेंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा कि रट करके लिखा गया आंसर है, आप उससे इंप्रेस नहीं होंगे। मैं इंप्रेस नहीं होता हूँ, शायद आप भी नहीं होंगे।
दूसरा ये है कि अगर आप ऐसा क्वेश्चन देखते हैं कि जिसका ये कहा जाए कि एकदम बुकिश है, पूरी किताब की भाषा जो है वो लिखी हुई है, तो उससे भी आपको ये समझ में आ जाता है कि इसने भी क्या है, रट के ही लिखा है या कहीं से कॉपी किया है, कहीं से नकल किया है, जो भी किया है, लेकिन ये इसका अपना नहीं है, है ना। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको अपने आंसर में ये क्या दिखना चाहिए, ओरिजिनलिटी। मतलब अगर प्रश्न का उत्तर जो आपने लिखा है वो आपकी अपनी भाषा में है, उसमें आपकी समझ दिखाई पड़ रही है, और समझ के साथ साथ अगर गुंजाइश है तो वहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, कुछ एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। जब ऐसा करते हैं तो ये लगता है कि हाँ, आपने क्वेश्चन का आंसर जो लिखा है बिल्कुल मौलिकता के साथ लिखा हुआ है, और नो डाउट अगर आप कॉपी चेक कर रहे होंगे तो ऐसे ही उत्तर को आप ज़्यादा नंबर देंगे, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ ध्यान रखना है आपको। तो ये कुछ खास खास चीज़ें हैं, है तो बहुत सारे क्राइटेरिया इसके, लेकिन हम उतना डिटेल में नहीं जाते हैं और इतनी थोड़ी सी बात करें तो आपको ज़्यादा अच्छे से बातें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा इन सारी चीज़ों का, और इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके अपना आंसर दीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए हम कोई एक एक प्रश्न उठाते हैं तो उसको समझने की कोशिश करते हैं ताकि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाए, है ना। हम लोग एक क्वेश्चन लेते हैं, ये 2016 में CGPSC के मेंस में एक क्वेश्चन पूछा हुआ था कि लोक प्रशासन का लोक प्रशासन का प्रबंधात्मक दृष्टिकोण, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, प्रबंधात्मक दृष्टिकोण, ठीक है, प्रबंधात्मक दृष्टिकोण ये पूछा था आपका थर्टी वर्ड्स में, है ना, थर्टी वर्ड्स में पूछा हुआ था, यानी दो नंबर का क्वेश्चन है। तो इससे इसकी इंपॉर्टेंस कम नहीं हो जाती है ना कि थर्टी वर्ड्स में इसे पूछा हुआ है, एक एक नंबर आपके सिलेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। समझते हैं इसको। प्रबंधात्मक दृष्टिकोण का मतलब क्या हुआ, इसको इंग्लिश में कहते हैं मैनेजरियल, मैनेजरियल अप्रोच, ठीक है, ठीक। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर ये पूछा हुआ 2016 में प्रबंधात्मक दृष्टिकोण, तो हो सकता है इस बार आपसे क्या पूछ दे, एकीकृत दृष्टिकोण पूछ दे, यानी इंटीग्रेटेड अप्रोच पूछ दे, या फिर सीधा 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 लोक प्रशासन की प्रकृति पूछ ले, है ना। ध्यान रखिएगा लोक प्रशासन की प्रकृति और एक तुलनात्मक लोक लोक प्रशासन की प्रकृति भी पूछा हुआ है। तो लोक तुलनात्मक लोक प्रशासन की प्रकृति का आंसर कुछ और होगा और लोक प्रशासन की प्रकृति का आंसर कुछ और होगा, ठीक है ना, एक ही में मत मिला दीजिएगा। तो ध्यान रखना ये कि लोक प्रशासन का जो प्रबंधात्मक दृष्टिकोण पूछा हुआ है क्वेश्चन, हो सकता है कि इस बार आपसे क्या पूछ दे, एकीकृत दृष्टिकोण पूछ दे, या फिर आपसे सीधा सीधा यही पूछ दे कि लोक प्रशासन की प्रकृति को समझाइए। मान लीजिए हंड्रेड वर्ड्स या hundred twenty two हंड्रेड टू ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में आपसे लोक प्रशासन की प्रकृति ही पूछ दे। तो लोक प्रशासन की प्रकृति पूछेगा तो आपको प्रबंधात्मक दृष्टिकोण और एकीकृत दृष्टिकोण यानी मैनेजरियल अप्रोच और इंटीग्रेटेड अप्रोच दोनों इसके नेचर में लिखना पड़ेगा। अगर इसमें से किसी एक को पूछ रहा है तो वहाँ पे एक को लिखना पड़ेगा। लेकिन और इसके साथ ही साथ क्या है, अगर आपसे इस तरीके से पूछ लेता है कि प्रबंधात्मक दृष्टिकोण और एकीकृत दृष्टिकोण में अंतर बताइए, या फिर ये पूछ सकता है प्रबंधात्मक दृष्टिकोण और एकीकृत दृष्टिकोण का तो, कोण का तुलनात्मक अध्ययन कीजिए, या फिर ये पूछ सकता है कि वर्तमान समय में एकीकृत दृष्टिकोण अधिक मान्य क्यों है। अगर ऐसे प्रश्न पूछता है तो नो डाउट आपको ये टॉपिक समझना पड़ेगा। अगर आप ये टॉपिक समझते हैं तभी इतने सारे प्रश्नों के उत्तर आप दे सकते हैं। चूँकि ये क्या है, लोक प्रशासन की बिल्कुल शुरुआत है, जैसे कहते हैं लोक प्रशासन क्या है, उसकी प्रकृति, उसका कार्य क्षेत्र, उसका क्षेत्र, उसका महत्व, ये सारी चीज़ें जो है टॉपिक हैं, वो बेसिक चीज़ें हैं लोक प्रशासन की, और वहाँ से कोई ना कोई प्रश्न हर साल पूछ ही रहा है। तो इसलिए क्या है, इस टॉपिक को आप अच्छे से समझिए ताकि यहाँ से अब कोई भी नया प्रश्न बनता है या फिर पुराना प्रश्न भी बन जाए तो आप आराम से उस प्रश्न का उत्तर लिख सकें, है ना। तो नो डाउट अगर ऐसा चाहिए आपको आंसर कि हाँ आप कुछ भी यहाँ से पूछ ले, प्रशासन की, लोक प्रशासन की प्रकृति पूछ ले, या लोक प्रशासन का एकीकृत दृष्टिकोण पूछ ले, या फिर प्रबंधात्मक दृष्टिकोण और एकीकृत दृष्टिकोण का अंतर पूछ ले, या फिर तुलनात्मक अध्ययन पूछ ले, वर्तमान में कौन अधिक, कौन सा दृष्टिकोण अधिक मान्य है ये पूछ ले, तो ये सारे प्रश्नों का उत्तर आपको तभी आएगा जब आप क्या करेंगे, सबको एकदम डिटेल से अच्छे से पढ़ाई करेंगे। और जब इसको आप डिटेल से समझ लेंगे तो फिर उसके बाद क्या होगा, आपका कोई भी प्रश्न का उत्तर बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला नहीं है और बिल्कुल मौलिकता के साथ आप लिखेंगे, ठीक है ना। तो चलिए हम इसको क्या करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। चलिए हमारा जो टॉपिक है, क्योंकि ये लोक प्रशासन की प्रकृति से ही सारी चीज़ संबंधित है ना, जो आपका प्रश्न आया हुआ भी है और आने वाले समय में जो प्रश्न बन सकते हैं, जैसे जो लोक प्रशासन की प्रकृति है ना, प्रकृति यानी नेचर, ध्यान रखिएगा इंग्लिश में नेचर ऑफ Public Administration, ठीक है ना। नेचर हम पढ़ने जा रहे हैं, तो नेचर जो पढ़ने जा रहे हैं इसमें क्या है, दो दृष्टिकोण हैं इसके नेचर से संबंधित यानी प्रकृति से संबंधित दो दृष्टिकोण हैं। एक जो है वो क्या है, प्रबंधात्मक, प्रबंधात्मक, और दूसरा जो है वो क्या है, एकीकृत, है ना, एकीकृत। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, इसको कहते हैं मैनेजरियल अप्रोच, मैनेजरियल, और ये क्या है, इंटीग्रेटेड, ठीक, इंटीग्रेटेड है। तो ध्यान रखना है आपको, ये दोनों चीज़ें हम पढ़ेंगे और एक साथ पढ़ेंगे और उसमें से जो समझ करके जो पॉइंट्स हैं वो पॉइंट्स निकालेंगे। थोड़ा सा इसके लिए समझने के लिए थोड़ा हमको बैकग्राउंड में भी जाना पड़ेगा, ठीक है ना। लेकिन अगर आपने इस तरीके से समझ लिया तो मैं आपसे दावा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन हाँ ये कह सकता हूँ कि आप अगर आपने अच्छे से मेरे साथ अगर इस चीज़ को समझ लिया है तो आपके आज के बाद जो भी प्रश्न बनने वाले हैं यहाँ से आपका प्रश्न छूटेगा नहीं। और इस बात की भी मैं गारंटी ले सकता हूँ कि आप बिल्कुल अपनी मौलिकता के साथ, समझ के साथ अपनी भाषा में आंसर लिखेंगे, है ना। और मुझे लगता है कि सबसे अच्छा उत्तर का जो परिभाषा है वो यही है, उसका जो पैमाना है वो यही है, है ना, कि आप मौलिकता के साथ समझ करके आंसर लिखें, अप्लाइड आंसर लिखें, वही आपका सबसे अच्छा आंसर होता है। वो आंसर आपका होता है, ना कि कहीं से नकल किया हुआ रहता है ना। चलिए हम इसको अब समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में चलते हैं। बैकग्राउंड में चलने का मतलब ये हुआ कि लोक प्रशासन विषय को अगर समझना है और उसके बाद ही आप उसकी प्रकृति को समझना चाहेंगे, क्योंकि वो सारी चीज़ें एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं, ठीक है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि लोक प्रशासन विषय पहले कोई एक स्वतंत्र विषय के रूप में नहीं था, राजनीति विज्ञान के अंदर ही, पॉलिटिकल साइंस के अंदर ही Public Administration हुआ करता था। और इसकी वजह से होता ये था कि उस समय जितने जो प्रशासन था बहुत एफिशिएंसी के साथ काम नहीं कर पाता था। तो वहाँ पर क्या हुआ कि लोगों की सोच में ये आया कि कोई भी चीज़ जो नीतियाँ बनती हैं उसको लागू किया जाता है तो उतने एफिशिएंसी के साथ वो लागू, उतने अच्छे से इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाता है, जिससे जो डिज़ायर्ड जो आपका जो रिज़ल्ट है वो प्राप्त नहीं हो पाता है। तो फिर वहाँ पे क्या हुआ, एक लगातार पब्लिक डोमेन में ये डिस्कोर्स चलने लगा और ये सोचा जाने लगा कि कैसे प्रशासन को ज़्यादा से ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाया जाए, एफिशिएंट बनाया जाए। तो इसके लिए क्या हुआ, एक विद्वान उस समय हुआ करते थे, वुड्रो विल्सन। वुड्रो विल्सन ने एक विचारधारा दी, एक आइडिया दिया उन्होंने, पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटोमी, मतलब राजनीति प्रशासन द्विभाजन जिसको कहते हैं ना। मतलब क्या कहते हैं उसको, राजनीति राजनीति प्रशासन द्विभाजन या डाइकोटोमी, है ना, द्विभाजन, राजनीति प्रशासन द्विभाजन या डाइकोटोमी जिसको कहते हैं, पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटोमी, है ना, ठीक। तो ये चीज़ उन्होंने कहा क्या कि ये कहा कि राजनीति अलग है और प्रशासन अलग है, है ना। मतलब ये है कि दोनों का नेचर जो है बिल्कुल अलग है, और जब नेचर अलग है तो कहीं से भी कोई भी इस तरीके का तर्क नहीं बनता है कि राजनीति और प्रशासन को एक में ही रखा जाए, है ना। तो उन्होंने क्या कहा कि राजनीति अगर नीति निर्माण से संबंधित है तो ये क्या है, उसके क्रियान्वयन से संबंधित है, है ना, क्रियान्वयन। नीति का निर्माण साध्य से संबंधित है यानी लक्ष्य से संबंधित है, और ये जो है साधन से संबंधित है, है ना, ठीक है। तो इस प्रकार क्या है, ये अलग प्रकृति की चीज़ हुई और ये अलग प्रकृति की चीज़ हुई। इसका मतलब ये हुआ कि प्रशासन अलग है, राजनीति अलग है। और इस प्रकार से वुड्रो विल्सन ने क्या किया, लोक प्रशासन को एक अलग विषय के रूप में क्या किया, उसने जन्म दिया, ठीक है ना। इसीलिए क्या है, वुड्रो विल्सन को क्या कहा जाता है, वुड्रो विल्सन को फादर ऑफ Public Administration कहा जाता है, ठीक है ना। वुड्रो विल्सन को क्या कहा जाता है, फादर ऑफ Public Administration कहा जाता है। तो यहाँ पे हमेशा ध्यान रखिएगा, ये जो आपके पास ये जो लाइन आई हुई है ये लोक प्रशासन में सबसे महत्वपूर्ण लाइन है, क्योंकि लोक प्रशासन विषय का जन्म ही इसी लाइन के आधार पे होता है, इसी विचारधारा के आधार पर होता है। यानी राजनीति अलग है, प्रशासन अलग है। क्यों भाई? राजनीति का संबंध नीति निर्माण से है, प्रशासन का संबंध उसके क्रियान्वयन से यानी इम्प्लीमेंटेशन से है। इस प्रकार राजनीति का संबंध साध्य से है और प्रशासन का संबंध साधन से है, यानी ये टारगेट है, इसका मीन्स है ना। यानी ये लक्ष्य साध, ये लक्ष्य साधता है और ये क्या करता है, उसको प्राप्त करने की कोशिश करता है। इस प्रकार से क्या है, ये डाइकोटोमी है, इसका मतलब ये नेचर अलग है और ये नेचर अलग है। इसका मतलब ये हुआ कि लोक प्रशासन विषय को राजनीति विज्ञान में नहीं होना चाहिए, इसको बिल्कुल अलग विषय के रूप में स्थापित करना चाहिए और यहीं से लोक प्रशासन विषय का जन्म होता है, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका लोक प्रशासन विषय का जन्म। अब जन्म हो गया है तो जाहिर सी बात है हम उसके बारे में क्या बात करेंगे अब कि प्रकृति क्या होती है उसकी, ठीक है ना। चलिए हम आगे चलते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो अब हम लोक प्रशासन की प्रकृति के बारे में बात कर रहे हैं ना। ये जो पहले मैंने अभी बताया है ये अभी इसमें भी आएगा, इसलिए मैंने इसको बताना ज़रूरी समझा आपको, है ना। तो प्रकृति के बारे में, तो प्रकृति के संबंध में दो दृष्टिकोण हैं, हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले बात किया है। एक है, मैं शॉर्ट में लिखता हूँ ना, प्रबंधात्मक यानी मैनेजरियल, है ना, मैनेजरियल जिसको कहते हैं। और दूसरा क्या है, एकीकृत। एकीकृत का मतलब क्या हुआ, एकीकृत का मतलब हुआ इंटीग्रेटेड, ठीक है। अब इसका अर्थ क्या होता है इसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले तो ये समझ लीजिए कि प्रकृति का मतलब हुआ क्या है ना। हो सकता है प्रकृति ना दे करके कोई और दूसरी लाइन आपके सामने क्वेश्चन के रूप में लिखा हुआ है, अगर आपको उसका मतलब नहीं समझ में आ रहा है तो आप आंसर भी नहीं लिख पाएंगे, है ना। तो कोशिश ये करना है आपको कि प्रकृति को समझना है, प्रकृति का मतलब क्या हुआ। तो ये कहा जाता है कि लोक प्रशासन में कौन-कौन सी कार्य प्रक्रियाएं आती हैं, यानी कौन-कौन से कार्य किए जाते हैं। मतलब एक संगठन, चूंकि प्रशासन क्या है, प्रशासन को भी पहले समझ लीजिए आप। प्रशासन आपसे पूछा हुआ है, शायद एक क्वेश्चन भी आया हुआ है, प्रशासन क्या है इसके बारे में पूछा हुआ है। तो प्रशासन क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संगठन है। कैसे भाई, प्रशासन का अगर मतलब अगर निकालें अगर, तो इसका मतलब देखभाल करना, व्यवस्था करना, ये इसका लिटरल मीनिंग है लैटिन भाषा में जिसको एड प्लस मिनिस्टियर से जो निकलता है इसका अर्थ वो ये है कि लोगों की देखभाल करना और व्यवस्था करना, ये सारी चीज़ें। लेकिन क्या है, अगर हम दूसरी तरीके से देखें तो प्रशासन से संगठन शब्द का बोध होता है, यानी ऑर्गेनाइजेशन का, है ना। कैसे भाई, इसलिए होता है क्योंकि इसमें क्या होता है, एक निश्चित उद्देश्य प्राप्त करने के लिए, एक निश्चित और एक साझा उद्देश्य जिसको कह सकते हैं, उद्देश्य प्राप्त करने के लिए क्या होता है, इसमें एक एक सामूहिक प्रयास का, है ना, एक सामूहिक प्रयास, एक सामूहिक प्रयास का इससे बोध होता है। यानी प्रशासन जो है वो क्या है, एक निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए एक सामूहिक प्रयास को दर्शाता है। मतलब ये हुआ कि एक सामूहिक प्रयास है जिसमें एक क्या है, एक निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए, तो यही चीज़ क्या कहलाती है, आपकी संगठन कहलाती है ना, संगठन कहलाती है। तो <clears throat> संगठन जो शब्द है वो क्या है, वो सीधे सीधे किससे जुड़ रहा है, प्रशासन से जुड़ रहा है। क्यों? क्योंकि प्रशासन में भी क्या है, कोई एक निश्चित उद्देश्य प्राप्त करने के लिए लोगों का एक समूह होता है जिसमें क्या है, वो एक साथ यानी कलेक्टिव एफर्ट दिखाते हैं, करते हैं और फिर क्या करते हैं, उस उद्देश्य को प्राप्त करना, प्राप्त करते हैं। मान लीजिए क्या है, प्रशासन जो है उसको एक लक्ष्य दिया गया है कि यहाँ जो गरीबी है उसको क्या करना है, आपको दूर करना है ना, और उसके लिए पॉलिसी बन गई है, अब उसको इम्प्लीमेंट करना है। तो क्या हुआ, ये जो लक्ष्य तय किया गया है किसके द्वारा, राजनीति के द्वारा। राजनीति के द्वारा हम लोगों ने पहले जो देखा है, है ना, राजनीति के द्वारा जो एक लक्ष्य तय किया गया है उसको दू, उसको पूरा करने का काम प्रशासन कर रहा है। अर्थात प्रशासन का लक्ष्य क्या हुआ, अगर नीति में ये है कि गरीबी को क्या है घटा करके फिफ्टी परसेंट करना है, जो अभी है उसका फिफ्टी परसेंट करना है, तो प्रशासन के लिए लक्ष्य क्या हो गया, इस गरीबी को घटा के फिफ्टी परसेंट करना है, है ना। तो मतलब ये हुआ कि ये इसका लक्ष्य हो गया यानी उद्देश्य हो गया, और इसको प्राप्त करने के लिए यानी गरीबी को हटाने के लिए पूरा प्रशासन क्या करता है, एक एकदम साथ मिल करके एक कलेक्टिव एफर्ट दिखाता है ना। कलेक्टिव एफर्ट मतलब सामू-, सामूहिक जो प्रयास है उसको दिखाता है। इसका मतलब ये जो काम है वो क्या है, संगठन शब्द का बोध कराता है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या हुआ, प्रशासन क्या है, एक संगठन है, ठीक। प्रशासन क्या है, एक संगठन है। तो यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि संगठन में अगर हम बात कर रहे हैं प्रकृति की, तो प्रकृति का मतलब ये हुआ कि कौन-कौन सी कार्य प्रक्रिया, यानी ऑर्गेनाइजेशन जो बना है तो ऑर्गेनाइजेशन में जो काम होता है वो कौन-कौन सी काम है जो प्रशासन शब्द के अंतर्गत आएंगे। प्रशासन शब्द नहीं बल्कि अवधारणा कह लें, प्रशासन की अवधारणा के अंतर्गत आएंगे। अर्थात प्रशासन को जैसे कहा जाए कि ऑर्गेनाइजेशन में तो बहुत सारे काम होते हैं ना, तो उन सारे कामों में कौन-कौन सा काम जो होता है वो प्रशासन कहलाता है ना। बस इसी को ही समझना है हमको यहाँ पे, ताकि आपको क्या है ये बात समझ में आ जाए और आप अपनी भाषा में उस प्रश्न का उत्तर लिख सकें, ठीक है ना। चलिए हम <clears throat> आगे बढ़ते हैं। तो ध्यान रखना है आपको कि ऑर्गेनाइजेशन है ना, देखिए यहीं से समझना है हमको, ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ये हुआ कि जो प्रशासन का एक क्या हो गया, संरचना हो गई है ना। ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या हुआ, प्रशासन की एक संरचना होगी, ठीक है, इसका एक उद्देश्य होगा, ठीक है, और इसमें क्या होगा, उसकी काम करने की अपनी तकनीक होगी, ठीक, और क्या होगा, उसमें व्यक्ति होगा, भाई प्रशासनिक अधिकारी व्यक्ति होंगे ना, और ये व्यक्ति के लिए काम करेंगे, है ना, यही सारी चीज़ें। अब यहाँ पे क्या होगा, इसका एक बाह्य परिवेश होगा, मतलब उसका एक इन्वायरमेंट होगा ना। इन्वायरमेंट का मतलब क्या हुआ, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक परिवेश जिसको कहते हैं ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये चीज़ें जो है एक आप ऑर्गेनाइजेशन में देखते हैं और यही सारी चीज़ें जो है क्या है प्रशासन में है। इसका मतलब प्रशासन क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि हम अब यहाँ से ये संरचना वाली चीज़ को लेकर चलते हैं ताकि आपको प्रकृति और जो उसके दो दृष्टिकोण है उसको मैं अच्छे से आपको समझा सकूँ, है ना। चलिए समझते हैं। चलिए हम पहले संरचना बनाते हैं, तभी आपको ये बात समझ में आएगी कौन-कौन सी कार्य प्रक्रियाएं प्रशासन के अंतर्गत आती हैं, इस मामले में दो दृष्टिकोण क्या कहते हैं ना। तो चलिए पहले जो है हम एक ऐसे पिक्चर ड्रॉ करते हैं। देखिए ये जो सबसे शीर्ष पे है ये ऑर्गेनाइजेशन में ये एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक। इसके नीचे क्या है, ये मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट है। ये तीसरे नंबर पे क्या है, ये सुपरविजन है, सुपरविजन। सुपरविजन का मतलब होता है पर्यवेक्षण ना, पर्यवेक्षण मतलब आ, इसको हिंदी में आप कहेंगे क्या कि कार्य प्रगति की देखरेख करना। तो ध्यान रखिएगा सुपरविज़न और इंस्पेक्शन ये सब चीज़ों में बेसिक डिफरेंस है। और आपने देखा होगा कि जो छत्तीसगढ़ का जो मेंस हुआ है उसमें प्रत्यायोजन यानी डेलीगेशन वगैरह इस तरीके के टर्म पूछे हुए हैं, जिसको कहते हैं लोक प्रशासन के सिद्धांत, है ना, थ्योरी ऑफ Public Administration. उसमें प्रत्यायोजन, इन सेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन, है ना, और इसके अलावा आपका ये सुपरविज़न, इंस्पेक्शन, ये सभी शब्द उसमें पूछे जा रहे हैं। तो उसमें से प्रत्यायोजन वगैरह विकेंद्रीकरण शायद पूछा जा चुका है। प्रत्यायोजन तो मैंने देखा था तो वो पूछा जा चुका है, हो सकता है कि ये सारे शब्द भी आपसे पूछे जाएं, तो कभी हम इस पर फिर बात करेंगे। लेकिन यहाँ थोड़ा सा समझ लीजिए, सुपर सुपरविज़न का मतलब क्या होता है, कार्य प्रगति की देख रेख करना, यानी उसको हिंदी में कहते हैं पर्यवेक्षण। मतलब जैसे कोई काम हो रहा है तो वहाँ पर क्या है कि उस काम को जो सुपरवाइज़र होगा उस काम को ये कोशिश करेगा कि आगे बढ़े, बेहतर तरीके से हो और आगे बढ़े, है ना। मतलब उसकी कमियां निकालना नहीं होगा, अगर कहीं कुछ कमी रह जा रही है तो उसके साथ लग करके उसको क्या करेगा, उसको ठीक करके काम को आगे बढ़ाएगा, इसको सुपरविजन कहते हैं ना। यानी ये पॉजिटिव शब्द है, ध्यान रखिएगा। और इंस्पेक्शन जो है वो नेगेटिव शब्द है। इंस्पेक्शन में क्या होता है, कोई आरोप लगता है, यानी वहाँ से कोई शिकायत आती है तो उसकी जाँच के लिए फिर क्या होता है, इंस्पेक्शन होता है। लेकिन सुपरविजन जो है कार्य के साथ ही साथ सुपरविजन चलता रहता है और इसके बिना आपके कार्य की प्रगति नहीं होगी, वर्क प्रोग्रेस नहीं हो पाएगा, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए टेक्निकल टर्म्स हैं और इसमें क्या है, कुछ टेक्निकल डिफरेंसेस हैं, इस आधार पर भी प्रश्न बन सकते हैं, इसलिए इसको भी समझिएगा। चलिए खैर हम आते हैं यहाँ पे। और इसके अलावा सबसे नीचे स्तर पे जो होता है वो शॉप लेवल होता है, ठीक है, शॉप लेवल होता है, मतलब इसको कहते हैं कार्यशाला स्तर, हिंदी में कहते हैं क्या, कार्यशाला स्तर। और ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पे ही क्या होता है, चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन या डिलीवरी होती है ना। मतलब ये है कि सबसे निचले स्तर पे ही क्या है, ये यहाँ पे आपको पब्लिक को आप क्या करते हैं, पब्लिक को आप चीज़ों को डिलीवर करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या कहा, आपके ऑर्गेनाइजेशन के लक्ष्य का लक्ष्य तय कर दिया, सबसे शीर्ष पे होता है, यहाँ सारे डिसीजन वगैरह होते हैं। मैनेजमेंट जो है इस लक्ष्य को कैसे प्राप्त करना है इसको क्या करता है, मैनेजमेंट तय करता है। और इसके अलावा काम जब शुरू होता है तो उसका सुपरविजन सुपरवाइजर के द्वारा किया जाता है ताकि कार्य की प्रगति हो सके, है ना। और सबसे नीचे यानी शॉप लेवल पे क्या होता है, एक्चुअल में प्रोडक्शन होता है, या फिर ये कह सकते हैं जहाँ से डिलीवरी होती है ना। तो ये क्या होता है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसका, प्रशासन का, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है कि आपका जो मैनेजरियल अप्रोच है ना, मैं एम ए लिख दे रहा हूँ, मैनेजरियल अप्रोच। मैनेजरियल अप्रोच क्या कहता है, वो ये कहता है कि लोक प्रशासन के कार्यक्षेत्र के अंतर्गत या लोक प्रशासन का जो कार्य है वो क्या होता है, वो सिर्फ टॉप लेवल पे होता है, यानी सिर्फ यहाँ तक होता है, ठीक, यहाँ तक होता है। मतलब क्या हुआ, इसमें क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन जो टॉप लेवल पे है और मैनेजमेंट जो उसके ठीक नीचे है, यानी क्या करना है और कैसे करना है इस संबंध में जो निर्णय लिया जाता है, जो संगठन के शीर्ष स्तर पर लिया जाता है, इतना ही काम सिर्फ क्या होता है, लोक प्रशासन के कार्य प्रक्रिया के अंतर्गत शामिल होता है। मतलब यहाँ पे जो नीचे जो सुपरविजन होता है या फिर जो डिलीवरी जहाँ पे होती है, जहाँ प्रोडक्शन होता है, वहाँ का कार्य जो है प्रशासन का कार्य नहीं माना जाता है। किसके द्वारा, ये है मैनेजरियल अप्रोच यानी प्रबंधात्मक दृष्टिकोण के द्वारा। ये बात समझ में आ रही है आपको, है ना। तो प्रबंधात्मक दृष्टिकोण क्या कहता है कि जो संगठन में यानी प्रशासन में जो क्या है शीर्ष स्तर का कार्य होता है, संरचना जो बनी है उसका शीर्ष स्तर का कार्य, अर्थात किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के टॉप लेवल पे क्या होता है, वहाँ पे डिसीजन लिए जाते हैं, वहाँ से ऑर्डर पास किया जाता है, यानी वहाँ पे निर्णय लिया जाता है और इसके साथ ही साथ लक्ष्य तय किया जाता है, कैसे करना है, ये सारी चीज़ें वहाँ तय की जाती है, पूरी प्लानिंग की जाती है वहाँ पे, और वहाँ से ऑर्डर जारी किया जाता है। ऑर्डर जारी करके नीचे वाला जो स्तर है, यानी यहाँ तक तो आपका क्या हुआ, मैनेजमेंट हुआ, इसके नीचे सुपरवाइजर का स्तर है और शॉप लेवल जहाँ पे कार्य होता है, इस स्तर पे क्या करते हैं हम, यहाँ से ऑर्डर जारी करते हैं, फिर ये लोग काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये मैनेजरियल अप्रोच क्या है, ये इस तरीके से बताता है कि प्रशासन का जो प्रकृति है, यानी कौन कौन सी कार्य प्रक्रिया उसके अंतर्गत आती हैं, तो संगठन का शीर्ष स्तर का कार्य ही जहाँ नीति निर्माण किया जाता है, जहाँ पे प्लानिंग की जाती है और जहाँ से ऑर्डर जारी करके नीचे वाले से क्या है, नीचे वाले स्तरों से काम कराया जाता है, काम कराया जाता है, ध्यान रखिएगा, काम कराया जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ शीर्ष स्तर का कार्य ही लोक प्रशासन का कार्य है, नीचे के स्तर का कार्य को लोक प्रशासन के कार्य के अंतर्गत नहीं रखा जाता है। ये बात क्लियर हो गई। चलिए हम आगे आगे चलते हैं। अब हम इंटीग्रेटेड अप्रोच देखते हैं। इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या कहता है, फिर से हम इसी तरीके से बना लेते हैं इसको, है ना। ये सबसे ऊपर जो है क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन है, इसके नीचे मैनेजमेंट है, इसके नीचे सुपरविजन है, इसके नीचे शॉप लेवल है ना, इसके नीचे शॉप लेवल यानी कार्यशाला स्तर जहाँ पे प्रोडक्शन होता है, जहाँ पे डिलीवरी की जाती है, जहाँ काम होता है ना। और ये जो इंटीग्रेटेड अप्रोच अब हम जो देखने जा रहे हैं, एकीकृत दृष्टिकोण है ना, इंटीग्रेटेड या इंटीग्रेटेड अप्रोच या फिर एकीकृत दृष्टिकोण। ये क्या कहता है? वो ये कहता है कि लोक प्रशासन के कार्य के अंतर्गत यहाँ यानी टॉप यानी ऑर्गेनाइजेशन का जो टॉप लेवल है वहाँ से लेकर के निचले स्तर तक, भले ही वो क्या है एक प्यून का कार्य हो, वो सभी कार्य जो होते हैं वो लोक प्रशासन के कार्य के अंतर्गत आते हैं। ये बात समझ में आ रही है आपको? तो लोक प्रशासन के कार्य के अंतर्गत आते हैं, यानी यहाँ टॉप लेवल से लेकर के निचले स्तर तक जितने भी काम होते हैं, यानी जहाँ डिसीजन लिया जाता है, टॉप लेवल का जो एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ पे होता है वहाँ से लेकर के आप निचले स्तर पे आ जाइए तो वहाँ पे क्या होता है, मान लीजिए प्यून ही है, वहाँ पे प्यून का कार्य है वहाँ पे, तो प्यून का कार्य भी क्या है लोक प्रशासन के अंतर्गत लिया जाता है। मतलब यहाँ से यहाँ तक का सारा कार्य जो है वो लोक प्रशासन के कार्य के अंतर्गत आता है। ये कौन कहता है? आपका एकीकृत दृष्टिकोण कहता है, यानी यहाँ पे इंटीग्रेटेड अप्रोच जिसको कह सकते हैं आप। तो इंटीग्रेटेड अप्रोच जो है क्या कहता है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो भी कार्य है वो सारे काम लोक प्रशासन के कार्य के अंतर्गत आते हैं। यहाँ तक बात क्लियर हो रही है? चलिए, तो अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ये चीज़ समझ गए हम कि भाई प्रबंधात्मक दृष्टिकोण किसको कहते हैं और इंटीग्रेटेड अप्रोच किसको कहते हैं, यानी एकीकृत दृष्टिकोण किसको कहते हैं। तो यहाँ पे सीधा सा अगर तीस शब्दों में लिखना है आपको तो प्रबंधात्मक दृष्टिकोण का मतलब क्या बताएंगे आप कि यह लोक प्रशासन का एक परंपरागत दृष्टिकोण है जिसके अंतर्गत लोक प्रशासन का जो कार्य है उसको संगठन के शीर्ष स्तर तक ही सीमित किया गया है, जिसमें निर्णय लिए जाते हैं, प्लानिंग की जाती है और वहाँ से ऑर्डर जारी किया जाता है, यानी आदेश जारी किया जाता है। ये क्या हुआ आपका प्रबंधकीय दृष्टिकोण। और इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या है? प्रबंधात्मक दृष्टिकोण के विपरीत इंटीग्रेटेड अप्रोच संगठन में संगठन के शीर्ष से लेकर के निम्न स्तर तक, निम्नतम स्तर तक जो भी कार्य होते हैं उन सारे कामों को लोक प्रशासन की प्रकृति के अंतर्गत शामिल करता है। यानी इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या करता है, एकीकृत दृष्टिकोण यहाँ से यहाँ तक सभी को एकीकृत रूप से, सभी कामों को एकीकृत रूप से लोक प्रशासन के कार्य के रूप में देखता है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। तो ये अगर आपको थर्टी वर्ड्स में लिखना है तो इतना आपने लिख दिया, ठीक है ना। अगर मान लीजिए अब आपसे प्रश्न पूछता है कि प्रबंधक, प्रबंधात्मक दृष्टिकोण और एकीकृत दृष्टिकोण, इन दोनों में कुछ अंतर बताइए आप, है ना। मान लीजिए सौ शब्दों में पूछ दिया या एक सौ पच्चीस शब्दों में पूछ दिया, तो अब आपको इसके अंतर बताने पड़ेंगे। तो चलिए हम इसको बहुत अच्छे से तुलनात्मक अध्ययन करते हैं, तुलनात्मक अध्ययन करके पढ़ते हैं ताकि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाए। एक तरफ हम क्या लिख लेते हैं, मैनेजरियल अप्रोच यानी प्रबंधात्मक दृष्टिकोण, और दूसरी तरफ हम क्या लिख लेते हैं, इंटीग्रेटेड अप्रोच, ठीक। तो अब यहाँ पे समझना है हमको, है ना। यहाँ पे इस तरीके से आपका प्रशासन की संरचना है, सबसे टॉप लेवल पर आपका एडमिनिस्ट्रेशन है, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन है, लेकिन यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब यहाँ पे क्या है, ये लक्ष्य तय करता है ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे, है ना। <coughs> एक मिनट ना, तो यहाँ पे हमने क्या देखा है, सबसे टॉप लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन होता है, उसके ठीक नीचे जो होता है मैनेजमेंट होता है ना, उसके नीचे सुपरविजन होता है, सुपरवाइजर होता है यहाँ पे, और यहाँ पे शॉप लेवल है ना। तो यहाँ पे हम थोड़ा तुलनात्मक अध्ययन करते हैं। तो अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि मैनेजरियल अप्रोच क्या कहता है कि संगठन के शीर्ष स्तर पर होने वाले कार्य ही सिर्फ क्या होते हैं, वो प्रशासन का कार्य होता है। ठीक है, ये कौन कहता है, मैनेजरियल अप्रोच यानी प्रबंधात्मक दृष्टिकोण। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ से क्या होगा, यहाँ से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे नीतियाँ या लक्ष्य तय किए जाएंगे या फिर साध्य जैसी चीज़ जो है वो तय की जाएगी, यानी गोल जिसको कहते हैं आप, है ना। और ये जो नीचे वाला स्तर है, इधर से नीचे वाला है, वो क्या करेगा, ये जो नीति बनेगी इसको लागू करने के लिए क्या करेंगे, ये यहाँ पे ऑर्डर जारी करेंगे ताकि इसको क्या किया जा सके, इम्प्लीमेंट किया जाए, यानी उसको लागू किया जा सके। तो यहाँ पे एक बात समझ में आ रही है कि नीति निर्माण और नीति का क्रियान्वयन, ठीक है, इम्प्लीमेंटेशन या नीति का क्रियान्वयन दोनों अलग अलग हो गया ना। यानी संगठन प्रशासन का जो काम है वो क्या है, प्रशासन का जो काम है वो बता रहा है क्या कि नीति निर्माण से संबंधित यानी लक्ष्य तय करने से संबंधित है, और नीचे वाला स्तर जो है वो क्या है, वो प्रशासन कार्य के अंतर्गत नहीं आता है। तो कहीं ना कहीं क्या है, जो वुड्रो विल्सन का एक विचार था राजनीति प्रशासन द्विभाजन, यानी नीति निर्माण और नीति का क्रियान्वयन दोनों अलग अलग प्रकृति के हैं, यानी साध्य और साधन दोनों अलग अलग प्रकृति के हैं। तो इस आधार पर राजनीति विज्ञान के अंतर्गत लोक प्रशासन विषय के होने का कोई औचित्य नहीं है। इसी आधार पर उन्होंने लोक प्रशासन विषय को जन्म दिया और राजनीति विज्ञान से आज़ाद कराया। तो कहीं ना कहीं ये जो है किस विचारधारा को बता रहा है, उसी विचारधारा को बता रहा है जिसमें क्या है, इन दोनों प्रकृति के कार्यों को अलग-अलग कर रहे हैं, यानी यहाँ पे लक्ष्य तय करना और उसको क्रियान्वित करना, इन दोनों को अलग-अलग कर दिया। यानी यहाँ से ये क्या है, एक अलगाव राजनीति प्रशासन द्विभाजन वाली विचारधारा को जस्टिफाई करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। ये बात क्लियर हो रही है, है ना। तो इस तरीके से हम क्या कह सकते हैं, मैनेजरियल अप्रोच जो परंपरागत दृष्टिकोण था ना, क्लासिकल जो अप्रोच था, यानी जिस समय लोक प्रशासन विषय का प्राचीन समय में जब जन्म हुआ था उस समय क्या है, उस समय का दृष्टिकोण जो है वो क्या था, प्रबंधात्मक दृष्टिकोण था, जिसमें साधन और साध्य को अलग देखा गया, निर्माण और क्रियान्वयन को अलग-अलग देखा गया, अर्थात दोनों की प्रकृति को अलग-अलग किया गया। तो ये कहीं ना कहीं क्या है, परंपरागत दृष्टिकोण की मान्यता को स्वीकार करता है। इसका मतलब हम यहाँ पे पहला पॉइंट इसमें लिख सकते हैं कि जो प्रबंधात्मक दृष्टिकोण है वो क्या करता है, वो परंपरागत है ना, परंपरागत परंपरागत प्रशासन की मान्यता को स्वीकार करता है।
ठीक है, ठीक है ना, ये परंपरागत हो गया। अब वहीं पे क्या है, वहीं पे आप देखिए एक हम दूसरा बनाते हैं, ये इंटीग्रेटेड अप्रोच के लिए है ना। यहाँ भी यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन है, ये मैनेजमेंट है, ये सुपरविजन है, ये शॉप लेवल है ना, वही स्ट्रक्चर है जो ऊपर हम लोगों ने देखा। और इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या कहता है, इंटीग्रेटेड अप्रोच ये कहता है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक सारे काम, यानी टॉप लेवल से लेकर के बॉटम तक सारे जितने भी काम होते हैं, भले ही वो प्यून का कार्य क्यों ना हो, सभी प्रशासन के अंतर्गत आते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, एकीकृत दृष्टिकोण में कहीं भी आपको ऐसा दिखाई पड़ रहा है कि यहाँ पे डिसीजन लेना और डिसीजन को लागू करना, या फिर नीति बनाना और उसको लागू करना, या फिर साध्य और साधन, ये दोनों कहीं अलगाव दिखाई पड़ रहा है, कोई डाइकोटोमी यहाँ नहीं दिखाई पड़ रही। इसका मतलब क्या हुआ, ये एकीकृत दृष्टिकोण वाले हैं और सारे कार्यों को क्या है, एकीकृत रूप से लोक प्रशासन का कार्य मानते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये परंपरागत मान्यता के अनुसार नहीं है, है ना, क्योंकि परंपरागत मान्यता में तो क्या था, नीति निर्माण और नीति का क्रियान्वयन को अलग अलग देखा गया था, और यहाँ पे क्या है, नीति निर्माण और क्रियान्वयन को अलग अलग नहीं किया गया है, सारे कामों को एक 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 साथ देखा गया है और सभी कामों को लोक प्रशासन का काम बताया गया है ना। तो इस तरीके से क्या हुआ, इस तरीके से ये इंटीग्रेटेड अप्रोच है और ये अप्रोच जो है आधुनिक समय की मान्यता है ना। आज आप देखते होंगे क्या कि आप आज भागीदारी प्रबंध की बात देखते हैं, इसके साथ ही साथ सबको डिसीजन मेकिंग में सभी की भागीदारी की बात की जाती है। इसके अलावा नीति निर्माण और नीति क्रियान्वयन सभी में क्या है, सभी में सभी स्तर के लोगों को क्या है उसमें शामिल करने की कोशिश की जाती है, ताकि कहीं से कोई विरोधाभास ना पैदा हो और बाकी सभी लोग जो जिस भी स्तर पे हों वो सभी क्या करें, उस नीति में अपना जो भागीदारी निभा करके अपना महत्वपूर्ण जो सुझाव है वो दें, और साथ ही साथ इस तरीके की भागीदारी से क्रियान्वयन में उसका जो लोग जो क्रियान्वयन करने वाले हैं, उस अगर नीति निर्माण में उनकी भागीदारी होती है तो क्रियान्वयन में भी उनको आसानी भी होती है, और साथ ही साथ क्या होता है, वो सारे ऑर्डर जो है वो फॉलो भी करते हैं, क्योंकि नीति निर्माण में खुद शामिल थे तो कोई औचित्य नहीं बनता है कि वो फिर उसको लागू करने में आनाकानी करें, है ना। तो इस तरीके से क्या है, ये इंटीग्रेटेड अप्रोच है और ये क्या है, आज की यानी मॉडर्न एज की यानी आधुनिक समय की मान्यता है, ठीक है, आधुनिक समय की मान्यता है क्या, इंटीग्रेटेड अप्रोच। अब यहीं से क्या है, मेंस में इस तरीके का प्रश्न पूछ सकता है कि आधुनिक समय की मान्यता में कौन सा अप्रोच ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी प्रबंधात्मक दृष्टिकोण ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका इंटीग्रेटेड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि आधुनिक समय में कौन दिखाई पड़ रहा है, एकीकृत दृष्टिकोण अधिक मान्य दिखाई पड़ रहा है। क्यों दिखाई पड़ रहा है भाई, क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भागीदारी प्रबंध की बात की जा रही है और सभी सभी लोगों की नीति निर्माण और उसके क्रियान्वयन अगर भागीदारी होती है, हर स्तर की भागीदारी होती है, तो नीति ज़्यादा अच्छी बनती भी है और साथ ही उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि नीतियाँ जो है ज़्यादा बेहतर तरीके से लागू भी होती हैं ना। क्योंकि आपने सुना होगा कि नीति चाहे जितनी अच्छी क्यों ना बन जाए, लेकिन अगर उसका क्रियान्वयन अच्छा नहीं हो रहा है, लागू नहीं हो पा रहा है, तो उतने अच्छी नीति का होने का कोई मतलब है नहीं एक्चुअल में, है ना। तो यहाँ पे क्या है, नीति का लागू होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और एकीकृत दृष्टिकोण जो है वो क्या करता है, उसको लागू करने के लिए जो चीज़ चाहिए, जो कंडीशन होनी चाहिए वो क्या है, एकीकृत दृष्टिकोण में हमको क्या है ज़्यादा अच्छे से मिलाई मिलता है, ठीक है ना। तो इसलिए आधुनिक समय की मान्यता के अनुसार क्या है, एकीकृत दृष्टिकोण है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई है। चलिए हम आगे चलते हैं। ठीक है, इधर मैनेजरियल अप्रोच है और इधर इंटीग्रेटेड अप्रोच है। ठीक, अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि प्रबंधात्मक दृष्टिकोण में हम क्या देख रहे हैं, इस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पे डिसीजन लिया जाता है, है ना, और बाकी नीचे लागू कराया जाता है। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ डिसीजन लिया गया और उसके बाद यहाँ से ऑर्डर नीचे की तरफ आया, है ना, आदेश नीचे की तरफ आया। तो यहाँ पे जो आदेश दिया जा रहा है वो क्या है, काम करने की बात हो रही है या काम कराने की बात हो रही है। तो ऑर्डर दे करके तो काम कराया जाता है ना, काम कराया जाता है, ध्यान रखिएगा, काम कराने और काम करने, अगर इन दोनों की बात करें, अगर आदमी काम कर रहा है तो जाहिर सी बात है वो ज़्यादा बेहतर है, काम कराया जा रहा है तो वो उतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेशन में क्या दिखाई पड़ता है भाई, सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाई पड़ती है वो क्या दिखाई पड़ती है, सेवा भावना। ठीक, सेवा भावना। प्रशासन के अंदर हम किस चीज़ की उम्मीद करते हैं, सेवा भावना की उम्मीद करते हैं। और सेवा भावना की उम्मीद करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ भाई, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे तो काम कराया जा रहा है ना, काम कराया जा रहा है, यानी सेवा कराई जा रही है। इसको दूसरे तरीके से अगर देखें तो सेवा कराने की कोशिश की जा रही है। तो ये बताइए आप, सेवा करने वाली चीज़ होती है या फिर कराने वाली चीज़ होती है? तो जब कराया जा रहा है तो सेवा भावना तो होगी नहीं वहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे काम ऑर्डर दे के कराया जा रहा है। ये निचला स्तर जो है ना, यहाँ पे नीति निर्माण में, प्लानिंग में कहीं शामिल नहीं है। इनको यहाँ पे जो भी निर्णय लिया जाता है और नीचे वाले से क्या है, सिर्फ उसको लागू करने के लिए कहा जाता है। इसका मतलब उनसे काम कराया जाता है। तो काम कराया जाता है, जाहिर सी बात है कि ऑर्डर दिया जाता है। और हमेशा ध्यान रखिएगा, सेवा भावना जो होती है, सेवा भावना अंदर से आती है, खुद से आती है कि मैं कुछ सेवा करूँ, कुछ भला करूँ, देशभक्ति वगैरह भावनाएँ हैं, वो सारी चीज़ें। और ज़बरदस्ती अगर किया जा रहा है कि नहीं तुमको क्या है करना है, तो वहाँ पे सेवा भावना नहीं आ सकती। हमेशा याद रखिएगा इस चीज़ को। तो सेवा भावना अगर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो एडमिनिस्ट्रेशन में सेवा भावना की आवश्यकता होती है, और यहाँ पे क्या है, प्रबंधकीय दृष्टिकोण में सेवा भावना नहीं मिल रही है। तो आप ये लिख सकते हैं कि प्रबंधकीय दृष्टिकोण में सेवा, सेवा भावना की कमी है ना, सेवा भावना की कमी। सेवा भावना की कमी क्यों भाई? क्योंकि यहाँ पे सभी स्तरों को क्या है, भागीदारी यहाँ पे नहीं मिल रही है, सिर्फ ऊपर डिसीजन लिया जाता है और नीचे वालों को सिर्फ ऑर्डर दे करके क्या है, काम कराने की कोशिश की जाती है, इसलिए सेवा भावना की कमी नज़र आती है, ठीक है ना। लेकिन वहीं इंटीग्रेटेड में क्या होता है भाई, यहाँ से लेकर के सभी को प्रशासन का कार्य माना जाता है, यानी एडमिनिस्ट्रेशन का कार्य वो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, मैनेजमेंट का कार्य भी महत्वपूर्ण है, सुपरवाइज़र का काम भी महत्वपूर्ण है, और सबसे नीचे स्तर पे जो शॉप लेवल पे जो प्रोडक्शन कर रहे हैं उनका भी क्या है, काम बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यानी एक प्यून भी बॉटम स्तर पे क्या है, एक अगर प्यून भी है उसको भी इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि ये क्या होगा, अगर इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है, सभी को प्रशासन का काम माना जा रहा है, इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है, तो निचले स्तर का जो प्यून भी होगा वो उसके अंदर भी सेवा भावना पाई जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ काम कराया नहीं जा रहा है, बल्कि क्या है, काम करने की प्रवृत्ति ज़्यादा दिखाई पड़ रही है। यहाँ पे सभी को इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है, तो ऐसे में क्या है, यहाँ पे आपको सेवा भावना ज़्यादा दिखाई पड़ेगी, यानी इंटीग्रेटेड अप्रोच में आप क्या दिखेंगे, सेवा भावना, सेवा भावना अधिक अधिक दिखाई पड़ती है ना। क्यों भाई, समझ गए हैं आप इस चीज़ को। यहाँ पे टॉप लेवल से लेकर बॉटम लेवल तक जो भी काम होते हैं सभी को प्रशासन के कार्य के अंतर्गत रखा जाता है, अर्थात सभी कामों को इंपॉर्टेंस दिया जाता है। अर्थात उस काम को जो करने वाले हैं, भले ही वो प्यून है, उसके काम को भी अगर इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है इंटीग्रेटेड अप्रोच के तहत, तो जाहिर सी बात है कि उसके अंदर भी क्या होगा, अपनेपन की भावना होगी, उसके अंदर क्या होगी, सेवा भावना होगी। अर्थात ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो लक्ष्य जो रखा गया ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, उसको प्राप्त करने के लिए वो क्या होगा, खुद से, अपने से उस चीज़ को करने के लिए तैयार होगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि सेवा भावना जैसी चीज़ जो है कहाँ मिलेगी आपको, इंटीग्रेटेड अप्रोच में मिलाई, मिलेगी। यह बा-, ये बात क्लियर हो गई है। चलिए हम आगे चलते हैं। हम लोगों ने दो पॉइंट लिख लिया है, अगर दोनों के बीच में अंतर पूछ रहा है तो ना, इस तरीके की चीज़ें है ना। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। <clears throat> अगर हम ये कहते हैं कि मैनेजरियल अप्रोच में जो काम है वो क्या है, वो सिर्फ शीर्ष यहाँ तक का काम है ना, शीर्ष संगठन का कार्य, नीचे के कार्य को प्रशासन का कार्य नहीं माना जाता है। तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पे संगठन में क्या होगा, एक ऑर्गेनाइजेशन जो होता है ना, अगर एक सामूहिक प्रयास, एक कलेक्टिव एफर्ट की बात की जाती है, तो उसमें क्या होता है, सभी अपने मन से, स्वेच्छा से उस काम को अपना समझते हुए करते हैं, है ना। जब अपना समझते हुए काम करते हैं तो जाहिर सी बात है कि वो जो कार्य होता है, जो उद्देश्य होता है, वो ज़्यादा अच्छे से पूरा हो सकता है, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा अच्छे से पूरा हो सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो इतना ही से इतना ही तक लिया गया है, बाकी नीचे जो सुपरविज़न और शॉप लेवल का जो स्तर है, निचला जो स्तर है, उसको क्या उसमें शामिल ही नहीं किया गया है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे इनको ऑर्डर दे के जो काम कराया जा रहा है, तो ऑर्डर दे के काम कराने की जो प्रवृत्ति होती है, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि अगर हर चीज़ में एक प्रेशर के साथ काम कराने की कोशिश की जाती है, ऑर्डर दे करके काम कराने की कोशिश की जाती है, तो हमेशा याद रखिएगा इसमें जो शीर्ष स्तर है उसकी सोच क्या होती है, उसकी सोच जो ये होती है कि लोग जो है काम को पसंद नहीं करते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर मैं अपनी बात कहूँ, अगर तो मैं अगर क्या है लोगों पर भरोसा करता हूँ तो मैं उनके ऊपर बहुत प्रेशर या बहुत ज़्यादा उनके ऊपर दबाव दे के काम कराने की कोशिश नहीं करूँगा। क्यों नहीं करूँगा? क्योंकि मैं ऐसा भरोसा करता हूँ कि लोग काम को पसंद करते हैं, बस काम उनके मुताबिक हो, काम उनकी पसंद का हो, और साथ ही साथ वहाँ पे क्या हो, उसको उसके काम को पूरा इंपॉर्टेंस मिले, है ना, महत्व मिले। तो ऐसा होता है तो क्या होता है कि लोग, या परिस्थितियों की बात कर लें, परिस्थितियाँ भी अनुकूल हैं वहाँ पे, तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे जो काम है वो क्या है, व्यक्ति के द्वारा पसंद किया जाता है। और काम को कब नापसंद किया जाता है, जब व्यक्ति के अनुसार काम ना हो, है ना, जो जिस मामले में सक्षम नहीं है ज़बरदस्ती उससे वो काम कराने की कोशिश किया जाए, या फिर उसकी रुचि का नहीं है ज़बरदस्ती काम कराने की कोशिश किया जाए, या फिर उसके अंदर वो क्षमता नहीं है तब भी उससे वो काम कराने की कोशिश किया जाए, तब ऐसे, या फिर काम की जो परिस्थितियाँ हैं वो काम की परिस्थितियाँ बहुत अच्छी नहीं हैं, तो ऐसे में क्या है व्यक्ति काम को नापसंद करना नापसंद करता है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर इस मैनेजरियल अप्रोच को देखते हैं तो यहाँ पे सीधा सा बस मतलब ये है कि काम यहीं पे है, मतलब निर्णय लेना, प्लानिंग करना, सारा काम जो शीर्ष स्तर पे किया जा रहा है और उसको जो है क्या है नीचे काम करवाया जाता है। तो काम करवाया उससे जाता है जिस पे भरोसा नहीं होता है, नहीं तो जिस पे भरोसा होता है तो वहाँ पे क्या होता है, काम करवाने की कोशिश नहीं की जाती है बल्कि काम करने की कोशिश की जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो यहाँ पे एक पॉइंट अगला होगा, इस अप्रोच के अनुसार व्यक्ति को व्यक्ति को काम को नापसंद, है ना, नापसंद करने वाला माना जाता है, करने वाला, ठीक, काम को नापसंद करने वाला माना जाता है, ठीक है ना। तो मतलब ये हुआ कि काम को नापसंद करने वाला माना जाएगा तभी उससे काम ज़बरदस्ती कराने की कोशिश की जाएगी। उनके सोच में ये रहता है कि सामने वाला नकारा है, कुछ काम करना नहीं चाहता है ना, तो वहाँ पे क्या होता है कि फिर काम कराने की प्रवृत्ति होती है ना। तो इसलिए क्या है, यहाँ पे जो मैनेजरियल अप्रोच है वो ये मान के चलता है कि व्यक्ति जो है काम को नापसंद करता है, इसलिए उससे ज़बरदस्ती काम कराया जाता है ना। वहीं पर इंटीग्रेटेड अप्रोच की अगर हम बात करते हैं तो इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या करता है भाई, इंटीग्रेटेड अप्रोच पूरा एकदम यानी पूरा ऑर्गेनाइजेशन में टॉप से लेकर के बॉटम तक सभी कामों को इंपॉर्टेंस देता है, सभी कामों को प्रशासन के कार्य के अंतर्गत लेता है। तो ऐसे में क्या है, यहाँ पे जो अप्रोच है वो क्या है, सभी को इंपॉर्टेंस देने की है। अर्थात यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो इस दृष्टिकोण की जो मान्यता है वो ये है कि व्यक्ति जो है वो क्या करता है, काम को पसंद करने वाला होता है ना, काम को पसंद करता है, पसंद करने वाला होता है, ठीक है ना। यानी मैनेजरियल अप्रोच में ये माना जाता है कि व्यक्ति काम को नापसंद करता है, उसे काम कराया जाता है तभी करता है। और इंटीग्रेटेड अप्रोच में क्या किया जाता है, काम को पसंद करने वाला माना जाता है, एक व्यक्ति काम को पसंद करता है बशर्ते कि उसको क्या है, उसके मुताबिक काम दिया जाए, उसकी क्षमता के अनुसार काम दिया, उसकी रुचि का काम दिया जाए, और साथ ही साथ वो जो परिस्थिति है उस परिस्थिति को भी क्या है उसके अनुसार, यानी काम करने की परिस्थिति जो होती है उसको भी अनुकूल बनाया जाए, तो फिर व्यक्ति काम करने वाला होता है। और ऐसे में यानी इस मॉडल में क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है, एफिशिएंसी पाई जाती है, इफेक्टिवनेस पाई जाती है, और जो भी लक्ष्य जो भी उद्देश्य होता है उसका जो कलेक्टिव सामूहिक प्रयास जो बात कर रहे हैं ना, यानी हम लोगों ने अभी शुरू में क्या देखा, एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। क्यों भाई ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि इसमें क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन में लोग सामूहिक प्रयास करते हैं, सामूहिक प्रयास करके क्या करते हैं, जो संगठन का उद्देश्य होता है उसको पूरा करते हैं। यानी जो प्रशासन का लक्ष्य है, उद्देश्य है, जो हमारे देश के संविधान, हमारे जो नीति निर्माता हैं उनके द्वारा जो दिया जाता है लक्ष्य, उसको क्या करते हैं, उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हम संगठन बनाते हैं और संगठन क्या करता है, उस उद्देश्य को प्राप्त करता है। और संगठन जो है सफल होगा, यानी सफल तब होगा जब वो सारे लक्ष्य वो जो दिए गए हैं उसको उसको पूरा करे। अर्थात देश से गरीबी, बेरोजगारी, दहेज हत्या और अपराधी सारी चीज़ें जो हैं उसको ख़त्म करना है, यही लक्ष्य है। और इसको प्राप्त करने के लिए हमारा ऑर्गेनाइजेशन यानी प्रशासन कार्य करता है। और प्रशासन जो है इस अप्रोच के अनुसार काम करेगा तब ज़्यादा अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएगा, या इस अप्रोच के अनुसार काम करेगा तब ज़्यादा अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएगा। मेरे समझ से ये, क्योंकि यहाँ यहाँ पे यहाँ पे सभी लोग मिल करके कलेक्टिव प्रयास कर रहे हैं, मतलब ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ही होता है क्या कि सामूहिक प्रयास वहाँ पे नज़र आए, और ऐसे में हम क्या है ज़्यादा सामूहिक प्रयास प्राप्त कर पाते हैं। तो इसलिए क्या है, आधुनिक समय की मान्यता, जो लोकतांत्रिक जो लोगों का नज़रिया है, उदारवाद आज के समय में जो एक नारा है, उसके अनुसार जो है आज के समय में एकीकृत दृष्टिकोण अधिक मान्य है। प्रबंधात्मक दृष्टिकोण परंपरागत समय में ज़्यादा मान्य था, है ना, ट्रेडिशनल टाइम में ज़्यादा मान्य था। यहाँ पे क्या है ये चीज़ ज़्यादा दिखाई पड़ रही है, ठीक है ना, क्योंकि ये क्या है आपका, ये ज़्यादा डेमोक्रेटिक है ना, यानी ये एक ऑर्गेनाइजेशन का लोकतांत्रिक चेहरा है ना, लोकतांत्रिक चेहरा है, ठीक है। और ये क्या है आपका अलोकतांत्रिक चेहरा है, ठीक है ना, ये बात समझ में आ रही है, ठीक। ये अलोकतांत्रिक तरीका है, चेहरा है और ये लोकतांत्रिक चेहरा है। तो आप ये अंतर भी आप क्या कर सकते हैं, मैनेजरियल अप्रोच और इंटीग्रेटेड अप्रोच में आप ये अंतर भी लिख सकते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो रही है ना। चलिए हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पे आपको और चीज़ें समझ में आने वाली जो बात है वो क्या है भाई, देखिए इस चीज़ को, है ना, मैं ये जो आपको बता रहा हूँ सारे पॉइंट्स आपको लिखते चलना है, पेन कॉपी लेके बैठे होंगे उम्मीद है आप, है ना, और अपने पैरों पे खड़े होने की कोशिश कीजिए, समझ के चीज़ें करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यहाँ से अगर प्रबंधकीय दृष्टिकोण पूछा हुआ है, अब अगली बार वो प्रबंधकीय दृष्टिकोण नहीं पूछेगा, आपसे एकीकृत दृष्टिकोण पूछ सकता है, या फिर प्रबंधकीय दृष्टिकोण और एकीकृत दृष्टिकोण में अंतर लिखिए ये पूछ सकता है, या फिर लोक प्रशासन की प्रकृति ओवरऑल एक क्वेश्चन बना के आपसे पूछ सकता है। जब ऐसा पूछ सकता है, या फिर ये भी पूछ सकता है आधुनिक समय की मान्यता के अनुसार एकीकृत दृष्टिकोण या प्रबंधकीय दृष्टिकोण, तो कैसे बताएंगे आप कि एकीकृत दृष्टिकोण आज ज़्यादा मान्य है। तो यही सारे जो पॉइंट्स मैं आपको तुलनात्मक रूप से बता रहा हूँ, यही सारे पॉइंट्स आपको आंसर में लिखने हैं, और ये सारे पॉइंट जो है ना किताबों में नहीं मिलेंगे, ये समझ के आधार पर सारे पॉइंट्स हैं। इसलिए आप जैसे कि शुरू में हम लोगों ने बात की कि अगर आप अपने समझदारी अपने समझ के आधार पर अपनी मौलिकता के साथ अगर उत्तर लिखते हैं तो नो डाउट वो सबसे अच्छा आंसर माना जाता है और उसमें सबसे ज़्यादा नंबर मिलते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। चलिए हम और आगे चलते हैं, थोड़ा और चीज़ें समझते हैं। <coughs> मैनेजरियल अप्रोच और इंटीग्रेटेड अप्रोच की बात कर रहे हैं, है ना। तो हमने क्या देखा यहाँ पे, ध्यान रखिएगा ना, ये शीर्ष स्तर का जो काम है मैनेजरियल अप्रोच कहता है कि यहाँ पे जो लक्ष्य तय किए जाते हैं, जो मैनेजमेंट किया जाता है, बस उतना ही काम जो है प्रशासन का कार्य है। जबकि इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या कहता है, टॉप टू एक टॉप टू बॉटम जो भी काम होते हैं, भले वो प्यून का काम ही क्यों ना हो, वो भी क्या है प्रशासन के काम के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ पे मैनेजरियल अप्रोच क्या कहता है कि यहाँ निर्णय ले लिया आपने शीर्ष स्तर पे और उसके बाद ऑर्डर आपने दे दिया, और ये ऑर्डर दे दिया, इसका मतलब ये हुआ कि नीचे का स्तर जो है उसको पूरा हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ काम करके वो आपको पूरा टारगेट पूरा करके देगा, है ना। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि इंसान है भाई, है ना, इंसान है तो इंसान और मशीन में फ़र्क होता है ना। तो ध्यान रखिएगा कि जैसे आप आपके कमरे में फ़ैन है अगर, है ना, तो फ़ैन है वो क्या है, एक मशीन है, आपने बटन दबाया, बटन दबाया तो फ़ैन चलने लगेगा, सही बात है कि नहीं। वो बीमार है, उसका आज तबीयत ठीक नहीं है, घर में बीवी से लड़ाई हुई है, या फिर गर्मी नहीं बल्कि ठंडी है, इस समय मुझे नहीं चलना चाहिए, ये सब चीज़ कुछ नहीं सोचेगा, बस आप बटन दबाइए वो काम करना शुरू कर देगा, यही होता है ना। तो ये क्या है, इसको बोलते हैं मशीनी अवधारणा। क्या बोलते हैं इसको, मशीनी अवधारणा। और मैनेजरियल अप्रोच में आपको यही चीज़ दिखाई पड़ रही है। क्या दिखाई पड़ रहा है कि संगठन जो है एक मशीन है और जो व्यक्ति है उसमें जो काम करने वाले लोग हैं वो क्या है, उसके उपकरण है, है ना, इंस्ट्रूमेंट है। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है, इन्होंने क्या कहा, यहाँ डिसीजन आप ले लीजिए और ऑर्डर जारी कर दीजिए, नीचे के लोग जो हैं वो क्या करेंगे, उस ऑर्डर का पालन करेंगे, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ पे इन्होंने क्या है, उस आदेश की स्वीकार्यता पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया है। मतलब ये हुआ, अगर मैं आपसे कहूँ क्या कि सर छत पर चढ़ा करके मैं आपको बोलूँ कूद जाओ, है ना, कूद जाओ, तो आप क्या करेंगे, कूदेंगे? बिल्कुल नहीं कूदेंगे। वहीं पे एक रोबोट रहेगा तो वहाँ पे उसको ये आदेश मैं देता हूँ तो वो क्या है, उस आदेश का फॉलो करके वो कूद जाएगा, है ना। यही फ़र्क है ना। तो इंसान में और जानवरों, सॉरी, इंसान और मशीनों में यही फ़र्क है। तो ध्यान रखिएगा, आप पंखे को अगर बटन दबा के आदेश देते हो तो चलेगा ही चलेगा, अगर ऑर्डर में है, सही है अगर तो, तो अब वो चलेगा ही चलेगा। लेकिन इंसान है तो हर बार आपका जो इंसान होता है आपके हर ऑर्डर को फॉलो नहीं करेगा। मतलब ये है कि ऑर्डर की बात करें हम तो हो सकता है कि आपने ऐसे आदेश दे दिए हैं जो उसकी क्षमता के अनुसार नहीं है, या फिर अपने आपने ऐसे आदेश दे दिया है जो उसकी रुचि के अनुसार नहीं है, या फिर आप सिर्फ काम कराने की प्रवृत्ति पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, उसकी जो परिस्थितियाँ हैं उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो जाहिर सी बात है इन सारे सिचुएशन में आपको क्या है, वो हर आदेश का पालन नहीं करेगा, यानी हर ऑर्डर फॉलो नहीं होगा, जबकि मशीन जो है हर ऑर्डर को फॉलो करता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि निर्णय लेके आदेश जारी कर दो और 100% जो है उस आदेश का पालन होगा और वो उद्देश्य पूरा हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं मैनेजरियल अप्रोच का यानी प्रबंधकीय दृष्टिकोण की जो मान्यता है संगठन के बारे में वो क्या है, मशीनी, है ना। ये भी आप पॉइंट लिखेंगे कि जो आपका मैनेजरियल अप्रोच है या प्रबंधकीय दृष्टिकोण की जो मान्यता है वो क्या है, संगठन को एक मशीन मानने की है, यानी मशीनी अवधारणा ये देते हैं, ठीक है ना। वहीं पे क्या है, अगर इंटीग्रेटेड अप्रोच की बात करते हैं तो वो तो क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक सारे कामों को प्रशासन का काम मानते हैं। ये क्या है, इसमें सभी को इंपॉर्टेंस दिया जाता है। ये क्या है, सबकी भागीदारी की बात की जाती है। इसमें क्या है, ज़्यादा लोकतांत्रिक चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। ये सभी चीज़ें मान्यता जो है इसकी इंटीग्रेटेड अप्रोच की, वो क्या है, संगठन को एक मानवीय अवधारणा के तौर पे देखता है, न कि मशीनी अवधारणा के तौर पे, है ना। तो इंटीग्रेटेड अप्रोच में क्या देखेंगे आप, संगठन को ये मानवीय संगठन के रूप में देखता है, मानवीय दृष्टिकोण से देखता है, और ये प्रबंधात्मक दृष्टिकोण संगठन को मशीनी दृष्टिकोण से देखता है। मतलब हम निर्णय लिए, आदेश जारी किए, जिस तरीके से पंखा बटन दबा दें तो चलेगा ही चलेगा, उसी तरीके से यहाँ भी जो लोग काम करने वाले हैं आदेश दे देंगे तो वो आदेश का पूरा पूरा पालन करेंगे ही। तो इन्होंने क्या है, संगठन को एक मशीन मान लिया और जो इंसान है उसमें काम करने वाले उसको मशीन का पुर्जा मान लिया। तो ये दृष्टिकोण इनका है और ये क्या है, मानवीय दृष्टिकोण वाले हैं। तो इसका मतलब ये हुआ, ये भी एक कारण हुआ आधुनिक समय में इंटीग्रेटेड अप्रोच को ज़्यादा मान्यता मिली हुई है, है ना भाई। तो ये प्रश्न अगर बन जाता है तो इस सारे जो पॉइंट्स लिख रहे हैं आप, ये सारे पॉइंट्स भी उसमें आपके क्या हो जाएंगे, शामिल हो जाएंगे। तो इस तरीके से क्या है, हमने क्या देखा, जो एक प्रबंधात्मक दृष्टिकोण देखा और दूसरी तरफ क्या देखा हमने, इंटीग्रेटेड अप्रोच देखा, है ना। इसमें और भी चीज़ें देख सकते हैं, जैसे आप देखेंगे क्या कि इसमें जो है <clears throat> जो संचार है ना, वो संचार जो है आप देखेंगे क्या कि या तो ऐसा है या तो ऐसा है, ठीक है ना, यानी ऊपर से ऑर्डर आएगा और नीचे से क्या होगा, रिपोर्टिंग होगी, ठीक है ना। तो इस तरीके का इन्होंने क्या संचार के सिर्फ दो ही तरीके बताए हैं। मैनेजरियल अप्रोच में यही होता है, है ना, और जबकि इंटीग्रेटेड अप्रोच में क्या होगा, हर तरीके, हर दिशा में ये क्या है, सभी जो है क्या है, प्रशासन के कार्य हैं। मतलब यहाँ पे हायरार्की पे या फिर ये कहा जाए कि पद सोपान जिसको हिंदी में कहते हैं, उस पर उतना ज़्यादा बल नहीं दिया जाता है, मानवता पर ज़्यादा बल दिया जाता है, बड़ा डेमोक्रेटिक है। इसका मतलब ये है, ऐसा नहीं कि ये स्तर है यहाँ पे तो ये इसको आदेश देगा, ये इसको आदेश देगा, ये इसको आदेश देगा, ये इससे नहीं मिल सकता है, या फिर एक व्यक्ति यहाँ पे, एक व्यक्ति यहाँ पे, यहाँ पे एक व्यक्ति, ये आपस में नहीं मिल सकते हैं, है ना। तो ये चीज़ें जो है ना सिर्फ और सिर्फ क्या है, परंपरागत समय में यानी प्रबंधकीय दृष्टिकोण में इस तरीके की चीज़ दिखाई पड़ती है। हायरार्की वहाँ पे पद सोपान बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन इंटीग्रेटेड अप्रोच में ये चीज़ें नहीं दिखाई पड़ती हैं। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे <coughs> यहाँ पे संचार जो है आपको हर दिशा में दिखाई पड़ेगा, यानी ऐसे भी संचार होगा, ऐसे भी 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 होगा, ऊपर नीचे अगल बगल सब तरीके का संचार यहाँ पे मैक्सिमम आपको दिखाई पड़ेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये भी क्या है, एक बड़ा अंतर है इन दोनों के बीच में। और आज इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन की ज़्यादा ज़रूरत है, है ना। तो इस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन आज के समय में ज़्यादा मान्य है। इस प्रश्न का उत्तर भी आपको इस सारे पॉइंट्स में मिलता जा रहा है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे अगर एक ऑर्डर, यहाँ पे डिसीजन एक ऊपर वाला शीर्ष वाला स्तर जो है वो क्या कर रहा है, यहाँ शीर्ष वाला स्तर जो है ये डिसीजन ले रहा है और नीचे जो है क्या है, नीचे सिर्फ उस आदेश का पालन कर रहे हैं। तो इनके और इनके बीच में क्या दिखाई पड़ रहा है, इनके और इनके बीच में क्या दिखाई पड़ रहा है, पावर डिस्टेंस ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है ना भाई। मतलब ये क्या है, निर्णय लेगा और इसके आदेश का पालन ये करेगा, ये अपनी कोई बात यहाँ नहीं रख सकता है। तो इसका मतलब पावर डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, है ना, तो बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है, इंटीग्रेटेड में क्या है भाई, पावर डिस्टेंस नहीं है। क्यों? क्योंकि इतनी हायरार्की नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे उच्च स्तर निम्न स्तर में इस तरीके से बंटवारा नहीं है, तो वहाँ पे क्या है, पावर डिस्टेंस इतना नहीं है, वहाँ पे क्या है, लोग अपनी बात रख सकते हैं, उनकी बात सुनी जाती है ना। तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ पावर डिस्टेंस कम है। तो इसका मतलब यहाँ पे आप लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, अब ये हिंदी में आप लिख लीजिएगा ना, मतलब आ, शक्ति की दूरी कह सकते हैं, जो भी पावर डिस्टेंस है ना, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे ज़्यादा है, और यहाँ पे क्या है, ये बहुत कम है, ना के बराबर है। ठीक, यहाँ तक बात क्लियर हो रही है। तो ये भी पॉइंट आपको क्या है, इन दोनों के बीच में अंतर के तौर पे दिखाई पड़ रहा है। और भी चीज़ें इसमें हो सकती हैं। आप देखेंगे क्या कि एक ऑर्गेनाइजेशन अगर ऐसा है और इस ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ इतने में ही क्या है, सारे डिसीजन अगर लिए जा रहे हैं, तो इसमें क्या है, सेंट्रलाइजेशन ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है ना, सेंट्रलाइजेशन, ठीक है ना। तो मतलब ये है कि जो आपका मैनेजरियल अप्रोच है वो कहता है कि प्रशासन का कार्य सिर्फ यहीं तक सीमित है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे केंद्रीकरण की प्रवृत्ति ज़्यादा दिखाई पड़ रही है ना। जबकि आपका जो इंटीग्रेटेड अप्रोच है वो कहता है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक सारे काम प्रशासन के कार्य हैं, सभी महत्वपूर्ण है। इसका मतलब ये हुआ यहाँ पे भागीदारी दिखाई पड़ रही है, यानी लोगों से बातचीत करके लोगों की भागीदारी के साथ यहाँ डिसीजन लिया जाता है और उसको काम कराने के लिए नहीं बल्कि काम करने के लिए कहा जाता है, सब लोग काम मिल के करते हैं। तो ऐसे में क्या है, यहाँ पे डिसेंट्रलाइजेशन ज़्यादा दिखाई पड़ता है, यानी विकेंद्रीकरण, यानी आपको मैनेजरियल अप्रोच में क्या दिखाई पड़ेगा, सेंट्रलाइजेशन, ठीक है ना, और आपका इंटीग्रेटेड अप्रोच में क्या दिखाई पड़ेगा, डिसेंट्रलाइजेशन ज़्यादा दिखाई पड़ेगा। तो इस तरीके से क्या है, ये भी एक बड़ा अंतर है, है ना। तो इस तरीके से क्या है, आपने देखा क्या, कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है। अगर इस तरीके से आपने चीज़ों को समझ लिया है तो नो डाउट आपको किसी भी तरीके का प्रश्न यहाँ आपके नेचर से पूछेगा, प्रकृति से पूछेगा, तो आप क्या करेंगे, उस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं, आराम से दे सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक डिफरेंस हो गया। मैं एक चीज़ इसमें और बताना चाहूँगा, क्योंकि वीडियो मुझे लगता है ज़्यादा लंबा हो रहा है, लेकिन एक बार आपने इस तरीके से आपने पढ़ लिया, अच्छे से समझ लिया, तो फिर आपको पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कम से कम इस टॉपिक पे, है ना। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इस दौरान जितना भी हो सकता है वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर के आऊँ, जो Public Administration में जो कॉन्सेप्ट लेवल पे है, जो आपका क्वेश्चन पूछा हुआ है उसको समझाने की जहाँ तक बात है, वो सब कुछ मैं आपको बताऊँगा, ठीक है ना। कोशिश पूरी ऐसी ही रहेगी। तो आप मेंस की तैयारी अच्छे से कीजिए, जम के कीजिए और पूरी मौलिकता के साथ अच्छा उत्तर लिखा जाता है, इस बात को समझ लीजिए। और मौलिकता तभी आएगी जब आपने चीज़ों को समझ कर लिखा है ना, अप्लाइड लिखा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा छत्तीसगढ़ में माहौल दूसरा है, तो इसलिए थोड़ा सा बोलने बताने में थोड़ा डर लगता है, लेकिन अगर आप समझदार हैं तो मेरी बात आप शायद समझ रहे होंगे, और समझ रहे होंगे तो ज़रूर आप इस चीज़ को करके देखिएगा, आपको नो डाउट बहुत फ़ायदा मिलेगा, ठीक है ना। चलिए हम थोड़ा सा अब इसको कंक्लूड करते हैं। मान लीजिए टॉप आपका क्वेश्चन ये दिया है कि लोक प्रशासन की प्रकृति को समझाइए, या लोक प्रशासन की प्रकृति 125 वर्ड में है ना, तो यहाँ पे आपको क्या लिखना होगा, ठीक है। तो अब ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, there is nothing absolute in human behaviour, मतलब मानव व्यवहार में कुछ भी विशुद्ध नहीं, हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं है ना। इसका मतलब ये है, हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि मैनेजरियल अप्रोच जो है परंपरागत प्राचीन समय में मान्य था और आज वर्तमान समय में इंटीग्रेटेड अप्रोच ज़्यादा मान्य है, ऐसा हम नहीं कह सकते, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा कि ऑर्गेनाइजेशन में कई तरीके के लोग होते हैं ना, तो कई तरीके के लोग होते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनसे वाकई में काम कराने की ज़रूरत पड़ती है, तो थोड़ा सा वहाँ पर उनसे काम कराने की प्रवृत्ति होती है, लेकिन ज़्यादातर क्या होता है, काम करने की प्रवृत्ति है ना। तो इससे क्या है कि यहाँ पे आप ये देखेंगे कि थोड़ा सा पावर कहीं ज़रूरत पड़ रही है तो पावर भी वहाँ पे ज़रूरत लगाने की ज़रूरत पड़ती है, और जहाँ पे खुद से काम हो जाता है वहाँ पे इंटीग्रेटेड अप्रोच लेके चला जाता है, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा गुंजाइश आपके पास होगी नहीं एक्चुअल में, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि आप यहाँ पे अगर देखें अब इस चीज़ को, तो मैनेजरियल अप्रोच जो होता है क्या होता है, रेगुलेट करता है ना, रेगुलेटरी रेगुलेटरी होता है। मतलब क्या हुआ भाई, वो नियामकी होता है। नियामकी का मतलब काम कराया जाता है ना, रेगुलेट करने का मतलब क्या होता है, काम कराना होता है ना। तो काम कराना होता है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे क्या है, मैनेजरियल अप्रोच जो है वो बोलता है क्या, रेगुलेटरी टाइप का यहाँ पे काम की बात की जा रही है ना। और ये दूसरा जो है वो क्या है, इंटीग्रेटेड अप्रोच, वो सभी विश्व सभी मानव पे विश्वास करता है, ये मान के चलता है कि सभी व्यक्ति काम को पसंद करते हैं, वो खुद काम करना चाहते हैं अगर अनुकूल परिस्थितियां हो तो, है ना। इस तरीके का अप्रोच यहाँ पे है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे रेगुलेट करने वाली यानी नियमन करने वाली चीज़ें यहाँ पे नहीं होंगी, है ना। यहाँ पे बस क्या कह रहा है कि वहाँ पे आप फैसिलिटेट कर दीजिए, बस फैसिलिटेट मतलब सारी सुविधाएं दे दीजिए, सारी चीज़ें दे दीजिए, तो ये क्या होगा, खुद ब खुद काम करेगा। तो यहाँ पे क्या है, रेगुलेटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात बता रहा है और ये फैसिलिटेटर फॉर्म गवर्नमेंट की बात कर रहा है। यानी आज वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में इस प्रकार की गवर्नमेंट यानी फैसिलिटेटर की बात की जा रही है। जबकि थोड़ा सा पहले अगर जाएँ, यानी अंग्रेजों के समय भी चले जाएँ, तो वहाँ पर क्या ज़्यादा था, रेगुलेटरी प्रकार का, यानी हर चीज़ को कराने और ताकत के बल पर, फोर्स के बल पर कराने की बात की जाती थी। तो ये अप्रोच के मामले में डिफरेंस है, लेकिन ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि रेगुलेटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और फैसिलिटेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दोनों जो है हर समय ज़रूरी होता है, बस मात्रा का अंतर होता है, कभी ये ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, कभी ये ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है ना। अब जैसे मान लीजिए क्या है कि अगर वहाँ पे कोई मिलिट्री शासन, कोई आपातकाल वगैरह अगर लग गया है, कुछ इस तरह की चीज़ें हो गई, तो जाहिर सी बात है प्रशासन का स्वरूप ये ज़्यादा दिखाई पड़ेगा, है ना। लेकिन आम दिनों में क्या है, आम दिनों में आपको ये वाला स्वरूप ज़्यादा दिखाई पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप कंक्लूड कर रहे हैं, इसमें देखिए थोड़ा सा और डिटेल जाने की ज़रूरत है, लेकिन चूंकि वीडियो लंबा हो गया है और आपका जो एग्ज़ाम है वो उसमें जीएस में पूछता है, सब्जेक्ट में नहीं पूछता है ना, इतना भी आप लिख देंगे, और चूँकि शब्द बहुत ज़्यादा होने का भी डर रहता है, तो कम चीज़ों में ही आपको, कम शब्दों में ही चीज़ों को सही तरीके से देना है, इतना भी आपका काम चल जाएगा, है ना। अगर किसी दिन अगर लंबा टाइम ऐसा मिलता है, अगर आप लोग कहते हैं ऐसा, तो हम इसको और डिटेल से भी पढ़ सकते हैं इस चीज़ को, है ना। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। तो आपको ये बताना है कंक्लूजन में कि रेगुलेटरी और फैसिलिटेटर यानी नियामकी और इसको बोलते हैं सुविधा प्रदायक, है ना। ये दोनों प्रकार के जो प्रशासन है इन दोनों की ज़रूरत पड़ती है समय और परिस्थिति के अनुसार। अर्थात ऐसा नहीं कह सकते कि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कह सकते। दोनों प्रकार के प्रशासन की ज़रूरत है, यानी दोनों अप्रोच की, यानी मैनेजरियल अप्रोच की भी ज़रूरत है और इंटीग्रेटेड अप्रोच की भी ज़रूरत है। दोनों प्रकार का अप्रोच जो है ज़रूरी होता है समय और परिस्थिति के अनुसार, है ना। ऐसे आपको क्या है उसका निष्कर्ष लिखना है, ठीक। तो जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए हैं, अगर आपने क्या है पेन कलम ले, पेन और कॉपी लेके बैठे होंगे तो इन सारी चीज़ों को जैसा बताया उसी तरीके से फिर से रिवाइज़ कीजिएगा और ये वीडियो आपके यूट्यूब पर रहेगा ही रहेगा। तो ये सारे वीडियोज़ को देख करके कम से कम ये टॉपिक आपका ऐसा तैयार हो गया है कि अगर आपने अच्छे से कर लिया है, पेन कॉपी चला चला करके आपने पढ़ाई की है, तो नो डाउट अगला कोई भी प्रश्न इस टॉपिक से बनता है, चाहे जैसा भी पूछ ले, आप आराम से उस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है, हम लोग बस यहीं तक आज अपने वीडियो को विराम देते हैं। अगले वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे फिर। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।